अपने अगले वितामिन A और D वार्मिंग वितरण से पहले एक वितरण रेजिस्टर तयार करें ताकि आपके द्वारा वितरित की जाने वाली खुराक और वितामिन A और अलबेंडजॉल के बचे हुए स्टॉक का ट्रैक रखा जा सके वितरण के दौरान अपने शिरुवाती स्टॉक को नोट करें और फिर वितामिन A और अलबेंडजॉल की प्रत्ये खुराप को रेजिस्टर में नोट करें वितरण के अंत में कूल संख्या का मिलान करें आपके द्वारा वितरित की गई खुराप की संख्या और शेश बचे हुए स्टॉक पर ध्यान दें उदाहरण के लिए एक वर्ष से कम आयू के पंदरह शिशुओं को 27 फरवरी 2022 को खुराप दी गई थी जिसके बाद आपके पास वितामिन A ब्लू कैपस्यूल के 485 कैपस्यूल बचे और इसी प्रकार बाकी भी नोट करें देख भाल करने वालों को अपने बच्चे के स्वास्थिकाड को हमेशा वितरण में लाने के लिए याद दिलाना जरूरी है क्योंकि ये बच्चों की उम्र और पिछली खुराप कारिक्रम की पुष्टी करने में मदद गरता है खुराप देने के बाद खुराप की तारीक के साथ बच्चे के स्वास्थिकाड को भी अपडेट करें इससे ये सुनिश्चित करने में मदद होती है कि बच्चे के स्वास्थ रेकॉर्ड सटीक और अपडेट हो चुके हैं